सुबह उठकर ये काम करने से नहीं आती गरीबी। यदि संसार में आपको भवसागर से जाना है और जिंदगानी सफल बनानी है तो काम करते रहो और नाम ना बोलो। कैसे नाम जपें काम के समय मैं बताता हूँ। कैसे करना चाहिए। सबसे पहले जब हम सोकर उठे तो हमें क्या करना चाहिए। हम पहले तो ये निश्चित करें कि हमें उठना कब है, हमें कब उठना चाहिए। सूर्य उदय के पहले, सूर्य उदय के पहले हमें कब उठना चाहिए। सूर्य उदय के पहले जो लोग उठ जाते हैं, जिस घर के लोग उठ जाते हैं, कहते हैं सूर्य उदय के पहले आपके घर में झाड़ू लग जाए, आपका मेन गेट खुल जाए, खिड़कियाँ खुल जाएं और सूर्य का पहला प्रकाश यदि आपके घर में आया तब तो आपके घर में सुख शांति और समृद्धि की कमी कभी नहीं हो सकती। जीवन में दुख वो लोग पाते हैं जिनके सात बज गए, आठ बज गए, सूर्य भगवान आ गए, अभी तक दरवाज़ा नहीं खुली, उनकी नींद नहीं खुली, खिड़कियां नहीं खुली, सो रहे हैं। क्या ये हमारी सभ्यता संस्कार है? नहीं, ये नहीं है। दोस्तों, पहला काम है सुबह के समय उठकर भगवान को धन्यवाद देना। सुबह के समय गौ सेवा होनी चाहिए। दोस्तों, सूर्य उदय के पहले लगभग साढ़े पाँच बजे बिस्तर त्याग दो। जब सबसे पहले सोकर उठें, जैसे ही आपकी आंखें खुलें, आंख खोलते ही आप बोलें, राम नाम तेहि सुमिरन कीन्हा, हृदय हरस कप सज्जन चीन्हा। यही सन हटि करहु पहचानी, साधु ते हो ही न कारज नाही। हनुमान जी जब लंका पर गए और विभीषण की कुटिया में गए तो विभीषण सवेरे, यानी जब सवेरे जागे और जागते उन्होंने क्या बोला, राम। अर्थात आप जब जागे तो जागते ही राधे कृष्ण, सीताराम, श्री नारायण भगवान का नाम हरे कृष्ण हरे कृष्ण हरे कृष्ण हरे कृष्ण जपें, भगवान का नाम लेते हुए उठें, बिस्तर पर बैठ जाएं। अब क्या करना है, भगवान का नाम है लें। हे प्रभु, आज के दिन आपका, आपने दिया इसलिए आपका धन्यवाद। फिर दोनों हाथ मंथन करना चाहिए और हाथ जब गर्म हो जाए तो फिर हमें हथेली को खोलकर हमें एक मंत्र पढ़ना चाहिए। मंत्र ये है, कराग्रे वस्ते लक्ष्मी कर मध्य सरस्वती, कर मूले तु गोविंदे प्रभाते कर दर्शनम। दोस्तों, कर के अग्रभाग में लक्ष्मी जी का वास होता है। यहाँ कराग्रे वस्ते लक्ष्मी कर मध्य सरस्वती, माँ सरस्वती का भी वास होता है और पूरे हाथ में भगवान श्री कृष्ण जी नारायण का वास होता है। लक्ष्मी सवेरे ध्यान करेंगे, अगर लक्ष्मी जी का सवेरे सवेरे ध्यान करेंगे तो आपके घर में माता लक्ष्मी जी आएंगी, सवेरे सवेरे ध्यान होगा। सरस्वती का चिंतन करने से सवेरे सवेरे दिन भर आपके, यानी कि आपसे कोई गलत शब्द नहीं निकलेगा, गलत वाक्य नहीं निकलेगा, गलत विचार नहीं निकलेंगे। और गोविंद का ध्यान करने से, मेरे मुरली मनोहर का ध्यान करेंगे तो मेरे नारायण का, मेरे श्री कृष्ण का ध्यान करेंगे तो आपको सब कुछ मिलेगा। तो पहले दोनों हाथों को मंथन करें। सबसे पहले जब सोकर उठें और मंथन करके दर्शन करें, फिर रगड़ करके दोनों हाथों को चेहरे पर लगाएँ। फिर सबसे पहले उठकर अपने बच्चों को ये चीज़ें समझाएँ। सबसे पहले उठकर आप पृथ्वी माता को प्रणाम करें। पृथ्वी माता से प्रणाम करके, हे पृथ्वी माता, आपका धन्यवाद, आपके, आपने हमें एक अवसर दिया, आपके ऊपर हम कितना पाप करते हैं, हे माँ हमें क्षमा करना। पृथ्वी माता को प्रणाम करना चाहिए। इसके बाद आप अपना पाव बिस्तर के नीचे रखें और सबसे पहले सवेरे स्वच्छ पानी, पेट भर पानी पीना चाहिए। सुबह पानी पिएं और इस पानी में रात के समय एक चांदी का सिक्का डाल दें और सुबह इस पानी को पिएं तो पानी के दोष समाप्त हो जाते हैं और पानी की शक्ति बढ़ जाती है। पानी पीने के बाद आप अपनी क्रियाओं से निवृत्त हो जाएं और इसके बाद आप स्वच्छ कपड़े पहनें और सबसे पहले हिंदू परंपरा के अनुसार एक लोटे में जल भरें। तांबे के लोटे में आप भरकर एक लोटा जल और उससे पहले और सबसे पहले बच्चों के हाथ से एक लोटा जल सूर्य भगवान को चढ़ाएं और आप स्वयं भगवान सूर्य को सवेरे सवेरे एक लोटा जल जरूर चढ़ाएं। फिर आप मंदिर में जाएं तो साफ सफाई करके मंदिर में आप पूजा पाठ करें भगवान की और एक दीपक जरूर जलाएं सुबह सुबह। और फिर आप भगवान के ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम महालक्ष्मी नमः, ओम नमः शिवाय, जो भी आप जिन देवताओं की पूजा कर रहे हैं उनकी पूजा करें। फिर आप प्रसाद में उन्हें कुछ न कुछ मीठी वस्तु जैसे कि मिश्री और मूंगफली आप उन्हें प्रसाद के रूप में अर्पित करें या फिर आप गुड़ घी का भोग भी लगा सकते हैं। फिर इसी प्रकार से ये जो बचा हुआ है प्रसाद इसे पूरे घर परिवार के लिए वितरण करें। तो दोस्तों, सुबह सुबह सोकर जब उठें तो सुबह उठकर ये काम जरूर करें। इससे कभी भी आपके घर में गरीबी नहीं आती। माता लक्ष्मी सदैव आपके घर परिवार पर यानी कि अपनी कृपा बनाए रखती हैं और आपके घर में धन समृद्धि, सुख, वैभव सब कुछ प्राप्त होता है। गरीबी कोसों दूर चली जाती है। तो घर में कभी भी गरीबी नहीं आती है। तो दोस्तों, सुबह उठकर ये काम करने से नहीं आती घर में गरीबी। दोस्तों, कमेंट में ज़रूर लिखिएगा जय माँ लक्ष्मी और साथ ही साथ कमेंट में ये भी बताइएगा वीडियो कैसी लगी। और अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करके इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर अवश्य करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर करिएगा। जय माँ लक्ष्मी।